सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। सावन जो कि आज से प्रारंभ हो चुका है, पर यदि आप कल से परसों से भी ये नियम बनाते हैं, एकांतेश्वर महादेव वाला ये उपाय करते हैं, तो सावन के पूर्ण होने पर जो दोनों सावन खत्म होंगे, बाबा आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण करेगा। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि एकांतेश्वर महादेव कौन से होते हैं या फिर एकांतेश्वर शिवलिंग कौन सा होता है। जो शिवलिंग बिल्कुल एकांत में हो या फिर जो शिवालय बिल्कुल एकांत में हो, यानी कि उस मंदिर में कोई व्यक्ति ना जाता हो जल चढ़ाने जल्दी से, या फिर उस मंदिर में कोई व्यक्ति पूजा ना करता हो, या फिर एक ऐसा शिवलिंग जो कि बिल्कुल एकांत में रखा हुआ हो, उस पर प्रतिदिन कोई जल नहीं चढ़ाता हो, पूजा नहीं करता हो, वो एकांतेश्वर महादेव कहलाते हैं। अब ये एकांतेश्वर आपको कहाँ मिल जाएंगे जल्दी से? एकांतेश्वर महादेव जैसे कोई सरोवर हो गया, कोई तालाब हो गया, उसके तट पर यदि किसी ने शिवलिंग की स्थापना कर दी होगी तो वहाँ पर आपको ये एकांतेश्वर महादेव मिल जाएंगे, क्योंकि वहाँ प्रतिदिन कोई जल नहीं चढ़ाता होगा। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, पुष्कर, जहाँ गुरु जी की कथा अभी शुरू होने वाली है कल से, जो पुष्कर है उस पुष्कर के तट पर, मतलब कि पूरे परिक्रमा, जो ये परिक्रमा तट है उस पर बहुत सारे शिवलिंग विराजमान हैं। निश्चित रूप से हर शिवलिंग की पूजा डेली डेली नहीं होती होगी, तो ये जितने भी शिवलिंग विराजमान हैं वो सारे के सारे एकांतेश्वर महादेव के ही शिवलिंग हैं। तो यदि आप एक पुष्प, और वो पुष्प कौन सा है, वो पुष्प है पारिजात का पुष्प, जिसको आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये पुष्प यदि आपके घर में पारिजात का वृक्ष लगा हुआ हो, नहीं लगा हुआ है, तो आप एक पारिजात का वृक्ष अपने घर पे लगा लीजिए और एक पुष्प प्रतिदिन सावन के प्रत्येक दिन आपकी मनोकामना बोल के, संतान प्राप्ति की या फिर धन प्राप्ति की या जो भी मन में बात है बाबा से बोलकर प्रतिदिन बस एक पुष्प समर्पित करना शुरू कर दीजिए। ये एक पुष्प आपकी पूरी ज़िंदगी को परिवर्तित कर देगा। भोलेनाथ हाथ पकड़ के खींच लेंगे। यदि गर्भ नहीं ठहरा है तो वो बाबा की कृपा होगी और आपका गर्भ भी ठहरेगा। धन की कमी हो रही है तो आपको धन भी प्राप्त होगा। यदि कर्जा बढ़ता जा रहा है तो कर्जे से भी मुक्त हो जाओगे। बस ये एक पुष्प आप प्रतिदिन एकांतेश्वर महादेव के मंदिर में जाकर भगवान शंकर को समर्पित करें, बाबा आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण करेगा। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।